मैं यहां उपस्तित और देश की कौने-कौने से जुड़े प्रतेग भाजपा कायरकरता का मैं अभिनंदन करता हूँ भाजपा कायरकरता साल के हर दिन 2400 गंटे देश की सेवा के लिए कुछ न कुछ करता ही रहता है लेकिन अब अगले सो दिन नई उर्जा, नया उमंग, नया उत्सा, नया विश्वास, नये जोश के साथ काम करने का है आज अठारा फरवरी है और इस कालकर्ण में जो युवां अठारा वर्ष के पड़ाव पर पहुंचे हैं वो देश की अठारवी लोकसभा का चुनाव करने वाले हैं अगले सो दिन हम सब को जुट जाना है हर नए बोटर तक महुंचना है हर लाभार्थी तक महुंचना है हर वर्ग हर समाज हर पंद्न परंपरा सब लोगे के पास पहुंचना है हमें सब का विश्वास हांसिल करना है और जब सब का प्रयास होगा तो देश की सेवा के लिए सबसे जादा सीटे भी बीजेपी को ही मिलेगी और आज मैं कल मुझे पदादिकारियों के साथ बैठने का आफसर मिला कल दोपर के से आप सब के साथ बैठने का आफसर मिला मैं नग्दाजी को और उनकी पूरी टीम को और आप सब को बदाई देता हूं जब मैं पदादिकारियों की बैठक में साल भर के काम का रिपोर्टिंग सुन रहा था मैं सचमुच में इतना प्रभावित हुआ कि भाज़पा के कार करता है सत्ता में रहने के बावजुद भी समाच के लिए इतना करते हैं दिन रात दोड़ते हैं संकटों के बीज भी करते हैं और सिर्व और सिर्फ भारत मा की जय के लिए करते हैं यह दोड़ीन में जो चर्चा हुआ विचार विमर्ष हुआ है देश के उजवल भविश्य को लिए हमारे संकट को द्रड करने वाली हर बाते हुई है मैं भव्य आयोजन के लिए प्रेरक विश्यों के लिए आप सबको भी देश पर के कार करता हूं को भी नद्याजी के माध्यम से सबका अभिनंदन करता हूं कि साथियों कि आज मैं समस्त देश वास्चियों की तरप से कि संत शिरोमनी कि आचारिय स्री एक स्वार्ट पुझ्य विद्या सागर्जी महाराज को कि स्रद्धा पुर्वक कि आधर पुर्वक कि नमन करते हुए स्रद्धान जली देता हूं कि उनके संवलेखन कि समाधिस्त होने की सूचना मिलने के बाद कि उनके अन्युवाई शोक में हैं हम सभी शोक में हैं और मेरे लिए तो यह एक व्यक्तिकत छती जैसा है वर्षों तक मुझे व्यक्तिकत रुप से अनेक बार उनसे मिलने का उनकी दर्शन करने का उनके मारदर्शन प्राप्ता करने का अवसर मिला है कुछी महिने पहले ऐसा ही मन कर गया था मेरे प्रवास कारकम को बदल करके भाव सुबह सुबह में उनके पास पहुंच गया था अब पता नहीं था कि मैं तुबहरा अब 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 उनके दर्शन नहीं कर पहुंगा यह मेरा सवभागे रहा है कि पिछले पचास से भी ज्यादा वर्षों से मुझे देश के घणमान्या अध्यात्मिक मुर्तियों के निकट रहने का उनके अश्रिवात पारने का अवसर रहा है और इसलिए मैं उस अध्यात्मिक जगत की उस शक्ति को भली पाती जानता हूं समझता हूं अनुभव करता हूं आपको सुरकर का अश्र होगा कि वे तो दिगंबर परंपरा से थे उनका जीवन कैसा होता है मैं जानते हैं लेकिन शायद ही कोई ऐसी महत्वपुन घटना ऐसी नहीं होगी या मेरी तरब से कुछ महत्वपुन किसी काम में मेरा संबन्द आया हो चोबीस गंटे के भीतर भीतर उसका एनालिसिस करके मुझे उनका संदेश आता था इने कितने जागरुक थे और अपनी विराठ अध्यत्म के आत्रा है और उसके बाद भी वो हम सब को हमेशा प्रेणा देते रहे हैं जीवन भर उतनी सम्मेता के साथ उनका लोगों को मिलना उन्होंने हमारे युवाओं को परंप्राओं से जोड़ा गरीबों तक सिक्षा और स्वास्त की सुविधाय पहुचा लिए उनका पूरा जीवन उस व्यक्त के लिए प्रेणा जसा है जिसने गरीबों और वन्चितों के लिए काम करने का संकल्प लिया है आज जब भारत प्रगति के पत्पर आगे बढ़ रहा है मुझे विश्वात है कि उनके सिध्धांत और उनका अशिर्वात ऐसे ही भारत भूमी को प्रेणा देता रहेगे साथियों पिछले दस वर्सों में भारत ने जो गत्ती हांसिल की है बड़े लक्षों को प्राप्त करने का जो होसला पाया है यह भूत्पुर्व है साथियों और इसले ने कि मैं कह रहा हूं दुनिया गाजे बाजे के साथ बोल रही है भारत ने आज हर छेत्र में जो उंचाई हासिल की है उत्रहर देश बासी को एक बड़े संकल्प के साथ जोड़ दिया है और यह संकल्प है विक्सित भारत का अब देश न छोटे सपने देख सकता है और देश न अब छोटे संकल्प ले सकता है सपने भी विराठ होंगे संकल्प भी विराठ होंगे और यह हमारा सपना भी है हम सब का संकल्प भी है कि हमें भारत को विक्सित बनाना और इसमें अगले पांच वर्षों की बहुत बड़ी भूमिका होने जा रही है अगले पांच साल में भारत को पहले से भी कई गुना तेजी से काम करना है अगले पांच साल में हमें विक्सित भारत की तरफ एक लंबी छलांग लगानी है लेकिन भाई और बैनों सारे लक्षों की प्राप्ति के लिए पहली शर्ट है सरकार में भाजपा की जोड़दार वापस ही आज विपश के नेता भी एंडिये सरकार 400 पार के नारे लगा रहे हैं और एंडिये को 400 पार कराने के लिए भाजपा को 370 का माल्स्टोन पार करना ही होगा साथियों कई बार लोग मुझसे कहते हैं मुझे कहते रहते के अरे मोदी जी आपने इतना तो सब कच्छा कर लिया जो बड़े-बड़े संकल पांप में लिए वो तो पुरे कर लिए हैं अब क्यों इतनी भागदोर करने हैं साथियों पुरा देश मानता है दस साल का बेदा कारकाल और पचीश करोड लोगों को गरीवी से बाहर निकालना यह सामान्य उपलब दिन नहीं है पुरा देश मानता है हमने देश को महा गोटालों और आतंकी हमलों के खौप से मुक्ति दिलाई है पुरा देश मानता है हमने गरीब और मिडल कास का जीवन बहतर करने का प्यास किया है लेकिन जो लोग सोचते हैं बहुत हो गया ऐसा सोचने वालों को मैं एक पुरानी गटना जुरूर बताना चाहूंगा एक बार एक बहुत बड़े नेता मुझे मिले मेरे प्रधान मंत्री पत के दूसरे कारका पर बोले मोदी जी प्रधान मंत्री बनना बहुत बड़ी बात है बन गए आपने इतने दसरतों के संगठ हमका भी काम कर लिया मुख्य मंत्री के रुप में भी इतना लंबा समय रहे चुके प्रधान मंत्री में भी दूबारा आ गए अब इतना काम किकपा लिया है अब तो थोड़ा बैठो आराम करो बहुत कर लिया है यह उन्होंने मुझे कहा था उनकी वह भाउना राजनीती के पुराने अनुभवों से थी लेकिन साथियों हम राजनीती के लिए नहीं राष्ट्र नीती के लिए निकले है